हेई, वाट्स अप गाईज, वेलकम टू माई योटीब चनेल, आई टिक क्रियेटर, सो गाईज, तो इन इस वीडियो आई विल सो यू, सेवेन एमेजिंग सुपर सोनिक जेट बाइक्स, तो ये सेवेन एमेजिंग एन इूनिक बाइक्स का स्पीड तुलना की जाये तो आप को मिलेगा, 0-1000 kmph स्पीड तक, यानी एक जेट प्रेंड का स्टार्टिंग स्पीड के जैसा, तो आज का इस वीडियो में दिखाने वाला सेवेन इूनिक बाइक्स, पानी में चलने से लेके असमान तक उड़ सकता है, विकॉज ये टॉप सेवेन बाइक्स का अलाग-अला concept and futuristic design है, तो गाईज, आप सभी को बताना चाहूंगा, ये वीडियो को सुरू से लेके end तक जरूर देखिए, नहीं तो कुछ ना कुछ इनिक बाइक्स मिस कर जाओगे और IT Creators YouTube चनल को सब्सक्राइब करके इन नोटिफिकेशन आइकोन को अन कर लिजिए, आगे ऐसे गेज़िटिलेटेट वीडियो आपको मिलता रहेगा नमबर 7, Quadro Ford Guys, Introducing Quadro Ford Electronic Motorbike जो की एक 4-wheeler Motorbike है तो जैसे की हम सभी तो जानते हैं आज का डेट में सरक में चलने बाला सबसे ज़ादा 2-wheeler Motorbikes and 4-wheeler Car से तो इंटरनेट डिशर्च का हिसाब से 4-wheeler Car से ज़ादा 2-wheeler Motorbikes का road accident ज़ादा होते है Because high speed में अचनक brake दबाने से and you turn लेने के टाइम, Motorbikes का दोनों wheel balance नहीं कर पते है जिसके बज़ासे Motorbikes रास्ते में गीर के accident कर जते है तो इसी प्रोबलेम का solution करने के लिए Quadro brand 4-wheeler Motorbikes का invention किया है तो ये Quadro Ford Motorbikes में आपको मिलेगा 22 kilowatt का engine जिसके बज़ासे आप 200 km per hour speed में चला सकते हो and this bike 4-wheeler होने के बज़ासे रास्ते में wheel skip का के road accident होने के chance बिल्कुल नहीं है प्रूबलेंग प्रीक में बच्वाए नहीं है प्रूबलेंग के बचल आपए एर दो लिए नहीं है गाइस जैसे जैसे हमारा टेकनोलोजी आगे बढ़ रहा है उसके साथ कुछ ना कुछ इमुनिक इन्वेंशन होता जा रहा है जैसे कि पुराने जमने का 80cc स्कूटर आज का डेट में 1000cc का सुपरसोनिक जेट बाइक में कॉनवर्ट हो गया है तो गाइस अब सभी ने 80cc स्कूटर से लेके हाइच स्पीड मोटर बाइक एंड हाइटेक इलेक्रोनिक मोटर बाइक तो देखाई होगा बट आज आपको दिखाऊंगा ऐसा एक यूनिक बाइक जिसमें चड़के आप अजमान में उड़ सकते हो ओ सकते हो एम गाइके कि अइस कि प्लाइक रआण जिसमें थीक pewter बाइके में नमबर फाइब लिज़र्थ एलिम 847 गाईज हाइब स्पीट मोटरसाइकल ब्रैंड जैसे की कावसा की निंजा, ब्यम डवलो, डुकेटी, हर्ले डिविट्सन यह सभी ब्रैंड का बनाने बाला हाइब स्पीट मोटरसाइकल तो हम सभी ने देखाई है जो बेसिकली नॉर्मल डिजाइन एंड टू वीलर का होते हैं बट आज आपको दिखाऊंगा ऐसा एक टॉप स्पीट बाला मोटरसाइकल जिसका डिजाइन कुछ एलियन टेकनलोजी के जैसा कड़ा गया है सो गाईज, इंट्रड्यूसिंग लेजर्थ एलेम 847 तो ये फ्यूचरिस्टिक डिजाइन वाला बाइक में आपको मिलेगा 470 होर्सपार वाला इंजिन के साथ 4 वील जो की हाई स्पीट में चलने के टाइम रास्ते में ज़्यादा ग्रीप करने के लिए ये बाइक में 4 वील दिया गया है एंड गाइस ये बाइक को स्टार्ट करने के बाद 5 सेकेंड के अंदर 400 किलोमेटर पर हावर स्पीट तक क्रोस कर सकते हो एंड 11 सेकेंड में 600 किलोमेटर पर हावर स्पीट को भी क्रोस कर पाऊगे नमबर 4 स्पो वीलचेर Physically Disabled लोग चलने के लिए यानि एक जगा से दूसरे जगा में जाने के लिए काम में लेते हैं फ्वीलचेर का तो वीलचेर को लेके सार्बिस एरिया में ही चलाना पोसबल है एक फ्वीलचेर में चल के सभी जगा जाना पोसबल नहीं है वीकोज एक फ्वीलचेर से सीरी जगा के फास्ट टोर, सेकंड फ्रोर में नहीं जा सकते हो तो इसी प्रॉबलेम का सल्यूसन करने के लिए एमेरिका का कुछ इन्वेंटर ऐसा एक स्मार्ट फ्वीलचेर का इन्वेंशन किया है जो wheelchair में चरके किसी भी जगा में जा सकते हो जैसे कि Uber Cover रास्ते में चलने से लेके किसी भी मंदिल का सीरी अड़ाम से परगर सकते हो तो गाईस ये smart wheelchair कैसे काम करता है यानि ये wheelchair कैसे सीरी चर सकता है ये थोड़ा धिक लो नमबर थ्री मेंटा फाइब हाइट फोलियर गाईस इंटरडियूसिंग मेंटा फाइब हाइट फोलियर जो की एक वोटर बाइसेकल है यानि इस बाइसेकल में चरके आप फानी के उपर में साइकलिंग कर सकते हो तो जैसे कि मैंने इस वीडियो का ट्रेलर में बताया था आज का इस टॉप सेबन एमेजिंग बाइक्स में मिलेगा कुछ ना कुछ उनिक फीचर्स जैसे कि कुछ बाइक्स को पानी में चलाने से लेके अजमान धा कुडा सकते हो तो इसलिए आपको दिखाऊंगा मेंटा 5 भाइट फोलियर वाटर बाइसेकल को तो ये मेंटा 5 बाइसेकल दुनिया का पहला वाटर बाइसेकल है जो टोटाली विदाउट इलेक्रिक पावर से चलता है यानि ये वाटर बाइसेकल को फैडलिंग करके चलाना पड़ता है एंड इस वाटर बाइसेकल को ऐसे फाइबर प्लास्टिक से बनाया गया है जो पानी में नहीं डूबेगा नमबर टू राइनो वान वीलार मोटर साइकल गाईज आज का ये सेवन एमेजिंग बाइक बाला वीडियो में आपने तो बहुत सारा फ्यूटरिस्टिक बाइक देख चुके हो जो कुछ बाइक में फोर हुल यूज करा गया है तो कुछ बाइक में सुपर सोनिक जेट इंजिन यूज करा गया है तो ये सभी फ्यूटरिस्टिक बाइक के अंदर से आज आपको दिखाऊंगा ऐसा एक उनिक डिजाइन बाला मोटर साइकल जो ओनली वन वील में चलता है तो ये राइनोग वन वीलर मोटर साइकल एक एक इलेक्रोनिक मोटर साइकल है तो इसमें लिधियम आयोन बैटरी का इवुज करा गया है और ये बैटरी को एक बड़ फुल चर्ज करके अपतो 15 माइल्स तक ये मोटर साइकल को चला सकते हो तो गाईस ये वन वीलर मोटर साइकल में इसकरा गया है जाइरो सिंसर को जो सिंसर के बज़ा से ये मोटर साइकल ओनली वन वील में ही चल सकता है नमर वान स्ट्रीम इंजीन मोटर वाइग हम सभी तो जानते हैं दूनिया का फेहला स्टीम इंजीन इंवेंटर थोमस से बड़ी है जो steam engine को invent करने के बाद फहले railway में उस steam engine को काम लिया गया था तो इसी steam engine concept को सोचके 2015 में Switzerland का एक inventor steam engine bike का invent किया है तो guys ये steam engine bike में कोई भी electric engine या electric motor का use नहीं किया गया है तो ये bike चलता है totally steam power से तो इस bike में steam generate करने के लिए नीचे का container में koela use किया जाता है एंड उपर का container में steam collect किया जाता है तो उसी steam से ये bike को power मिलता है एंड ये bike चलने लगता है So guys ये amazing वीडियो के लिए एक like तो बनता ही है एंड मुझे comment करके बताएए ये वीडियो का कौन सा पार्ट आपको सबसे dancing लगा और ये वीडियो को facebook whatsapp में share करके आपका friends को दिखा सकते हो तो screen में मेरा profile picture को click करके itkretos youtube channel को अभी subscribe कर सकते हो और screen का YouTube वीडियो को भी देख सकते हो So thanks for watching this video guys and ta-ta take care